तीन तरह के रोगी होते हैं, वायु रोगी, पित्त रोगी, कफ रोगी। या इनके बीच की मिश्रित अवस्था भी हो सकती है कहीं कहीं या तीनों ही दोष भी हो सकते हैं जब लंबा समय हो जाता है। पथ्य पथ्य का ध्यान न रखो तो तीनों प्रकृतियाँ भी आ जाती हैं। आज समझते हैं वायु को। वायु विकार को मिटाना कई बार बड़े से बड़े कुशल वैद्य के लिए भी असंभव हो जाता है। एलोपैथी तो इसमें कुछ कर ही नहीं सकती है, आयुर्वेद कर सकती है, लेकिन आयुर्वेद की समझ बढ़ानी होगी। सिर्फ़ ये नहीं करना होगा कि ये हो रहा है तो क्या खा लूँ। तो आइए थोड़ी सी समझ बढ़ाते हैं। वायु रोग में क्या होता है? वायु रोग में पाचन कमज़ोर हो जाता है। पाचन कमज़ोर होता है तो भोजन पचता नहीं है और फिर वो आंतों में निचले हिस्से में वायु बनाता है और वो वायु नीचे की तरफ़ दर्द करती है। कुछ राशियाँ वायु प्रकृति की होती हैं, जैसे तुला राशि सामान्यतः वायु प्रकृति की होती है। लगन और ग्रह योग थोड़ा बदल जाए तो अन्य प्रकृति की भी हो सकती है, पर मुख्यतः वायु प्रकृति की होती है। तो इस राशि की लड़कियों को मासिक धर्म के समय अक्सर बहुत तेज दर्द होता है निचले हिस्से में। यूट्रस के आसपास, गर्भाशय के आसपास, पेट की तरफ़ उन अंगों में काफ़ी दर्द होता है। सहा नहीं जाता कुछ से तो मतलब पड़ी रहती हैं दो तीन तीन दिन, इतना दर्द होता है। तो जब ऐसा समय चल रहा हो तो वायु मिटाने के लिए क्या किया जाए? सौंठ वगैरह का अधिक प्रयोग किया जाए। सौंठ से पाचन बढ़ता है, सौंठ वायु नहीं बढ़ाती, वायु को नहीं निकालती। सौंठ क्या करती है? जो आप खा रहे हो, जिसको आप पचा नहीं सकते हो, और पचेगा नहीं तो वायु बनेगी। तो सौंठ के प्रयोग से ना पचने वाली चीज़ें भी पच जाती हैं। इसीलिए वात रोगी, जैसे गठिया रोग होते हैं, वायु का रोग है गठिया तो उसमें हल्दी, मेथी, सौंठ का प्रयोग करवाया जाता है। सौंठ क्यों दी जाती है? ताकि वो पाचन को बढ़ा दे। मेथी क्यों दी जाती है? ताकि वो जो आम है, आम, अधपचे भोजन को आम कहते हैं, वो सड़ता है और वायु बनाता है तो वो उसको मिटा दे। और हल्दी हल्का पित्त का काम करती है, पचाने का काम करती है तो हल्दी, मेथी, सौंठ इस तरह से वायु रोगों में दिया जाता है। ऐसे ही जब बच्चा होता है, महिलाओं को जब बच्चा होता है, सामान्य डिलीवरी, सामान्य प्रसव जब होता है, तो एक डेढ़ माह के लिए उनको बंद कमरे में रखा जाता है। पुराने टाइम ऐसे ही करते थे। बंद कमरे में रखते थे, कहीं से हवा ना आ जाए, हवा बिल्कुल नहीं लगे और ढक के रखते थे। गर्मी में भी कंबल उड़ा के रखते थे। वायु ना लग जाए, वायु ना लग जाए। ये पीछे काफ़ी समय तक ये अंधविश्वास मतलब एक गलत ज्ञान चला था। तो वहाँ वायु प्रधानता थी। मतलब लोगों की समझ में ये था कि वायु लग जाएगी तो औरत को न जाने जीवन भर तक वायु के दर्द सहने पड़ेंगे फिर। तो ऐसा क्यों बना? जब प्रसव प्रक्रिया होती है तो इतना ज़ोर लगाना पड़ता है कि नीचे के अंग जो होते हैं, पेट तक के अंग जो होते हैं, इनमें टूटन आ जाती है। ये अंग शिथिल पड़ जाते हैं। तो ऐसे में यदि भोजन करेंगे, वैसे तो सुपाची खिलाते हैं, मूंग दाल और दाल में भिगा के रोटी खिलाते हैं, लेकिन बाकी अगर कुछ भोजन लिया या मूंग दाल में रोटी भी ली तो कई बार वो भी नहीं पचेगी। नहीं पचेगी तो क्या होगा? वायु बनेगी। वायु आपके देह के भीतर बनेगी और फिर वो दर्द पैदा करेगी जोड़ों में, इधर उधर, जहाँ भी वायु तो कहीं भी भग जाती है। सबसे खराब प्रकृति वायु मतलब सबसे दुखी रोगी जो होते हैं, वायु प्रकृति वाले होते हैं। तो वायु बनेगी। इस वायु को मिटाने के लिए क्या करते हैं? औरतें हरी सौंठ के लड्डू बनवाती थी और इसको बोलते हैं जापा। मतलब एक डेढ़ महीने या दो महीने का शायद जापा होता है, बच्चा दिया और उसके बाद में लेडीज़ को पूरा रेस्ट दिया जाता है। तो जापा, पाना जा, अभी पाने की तरफ़ नहीं जाना है, आराम से रेस्ट करना है, इसलिए हो गया जा पा। तो महिलाएँ जापा पूरा करती थी अपना। अब वो कितने दिन का होता है मुझे नहीं पता। तो उस दौरान सौंठ के लड्डू खिलाए जाते थे, आटा वाटा और कुछ कुछ मिलाते होंगे उसमें, लेकिन सौंठ का बहुतायत से प्रयोग होता था उसमें। और बाकी गोंद कतीरा और पता नहीं क्या क्या चीज़ें मिला के, कई चीज़ें मिला के पौष्टिक और स्वास्थ्यवर्धक लड्डू बनाए जाते थे। उसमें सौंठ काफ़ी रहती थी। तो वो सौंठ क्यों डाली गई है? क्योंकि यदि जापे के समय महिला जो है, मतलब जब वो कुछ कर नहीं सकती है, शरीर में टूटन है, कमजोरी है, शरीर स्वस्थ नहीं है उसका, तब यदि वो भोजन करेगी तो बहुत वायु बनेगी। तो उस वायु को मिटाने के लिए सौंफ दी, सौंठ मिला के लड्डू खिलाए जाते थे। मीठे लड्डू होते हैं तो पाचन आसानी से हो जाता है और सौंठ से और पाचन अच्छा हो जाता है, तो पचाने की आवश्यकता नहीं रहती, तो वायु बनती नहीं है। इसलिए वायु जनित रोग जो हैं वो कम कष्ट देते हैं। तो वायु वायु तो ध्यान रहा महिलाओं को। और फिर अंधविश्वास आ गया कि इस महिला को जिसने बच्चा दिया है, इसको जरा भी वायु नहीं लगने देनी है। तो खिड़की दरवाजे सब बंद करके रखते थे। और कुछ दस बारह दिनों जो भी है, कंबल लटा, गर्मी में भी कंबल उड़ा के रखते थे, इतना वो करते थे। क्योंकि मन में एक अंधविश्वास आ गया था कि वायु न लग जाए। बाहर की वायु से कोई नुकसान नहीं होता महिला को। महिला को नुकसान होता है अंदर की वायु से। अंदर की वायु जो अंदर बन रही है कमज़ोर पाचन की वजह से। और वैसे देखो तो यदि ठंड का मौसम चल रहा है, ठंड के मौसम में अगर ऐसी महिला उगड़ी लेटी रहेगी तो उसे ऊर्जा की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होगी। तो इसलिए भी ढक के रखते थे। लेकिन ये फिर गर्मियों में भी लागू हो गया। गर्मियों में भी महिला को पूरा ढक के रखते थे। आजकल ये सब कम हो गया है, क्योंकि पुरानी मान्यताएँ टूटी हैं और आजकल तो सिजेरियन बच्चे होते हैं। तो खैर, वायु की समझ बनाओ कि हम सौंठ के लड्डू क्यों खिलाते थे? क्योंकि सौंठ का लड्डू अपने आप में पचा पचाया भोजन होता है। बस उसे खाना होता है और अंदर जाके वो पच के ऊर्जा में बदल जाएगा। उसका एक भी अंश आमवात या आम नहीं बनाएगा। तो वायु बनेगी नहीं, वायु नियंत्रित रहेगी। इसलिए ऐसा था। तो वायु की समझ ये है।